नमस्कार स्वागत आप सभी का बिहार समाचार में दोस्तो आज की इस वीडियो में बिहार के तमाम बड़ी खबरे जो आपके लिए जरूरी है उसे देखेंगे तो फड़फट से आप सभी इस वीडियो को एक प्यारा लाइग जरूर कर दे और आप बिहार के किस जिले में रहते हैं साथ हैं हमें नीचे कॉमेंट करके जरूर बताएं और लालू के ओषडी रहे भोला यादव सामिल है भोला बिहार में बालू माविया के नाम से भी प्रसिद है वहीं एक टिंग ग्रुग्राम के अर्बन क्योब 71 मौल भी पहुची सिब्याज सुत्रों का कहना है कि मौल लालू प्रसाद यादव के बेटे और बिहार के गुद दोजाना पूर अमल से सुबोध राय लालू के करवियों और बालू माविया सुवास यादव सामिल है वहीं तजस्वी आदव ने गुरुग्राम मौल पर दिया बड़ा बयान मेरा नहीं है बीजेपी के सांसत नहीं किया था उद्गाटन जिहां आर्जेडी नेता के ठिकानों पर सिविया के चापे मारे को लेकर बिहार बिदान सबा में डिपडी सेम और आरजेडी नेता बीजेपी पर जम कर बरसे विश्वास मत प्रासा पर बहस के दोरान तेजसवी आदव ने भासन देते वे गुरुग्राम में उनके मौल पर चापा पढ़ने के कब कमपानी और मौल के डिटेल इनका लिए कमपानी के डारेक्टर भिवानी के हैं यही नहीं मुझे पता चलाए कि मौल का सुवारम भी एक बिजेपी सांसद के दुवारा किया गया था वह अगली बड़ी कबर तेजस्वी आदव ने CBI ED को BGP का जमाई बताया विपक्ष का हंगामा कहा आज संसद ये सब्द हटाओ विधान सबा में महागडबंदन सरकार के फ्लोर टेश्ट के दौरान डिप्टी सियम तेजस्वी ने BGP पर जम कर हमला वलाओनों ने कहा कि CBI ED जैसे एजनसिया BGP के जमाई है BGP जब जब हारती है उसके जमाई सामने आ जाते हैं जान सबा में महागडबंदन सरकार की विश्वास मत पर बोलती है तेजस्वी ने कहा कि BGP के तेने जमाई हैं EDCBI और इंकम टेक्स या अपने जमाई को भेज कर काम साती है इसके बाद सदन में विपक्ची सदैसों ने हंगामा सुरू कर दिया पूरो डिप्टी सेमतार की सुर परसाद ने तेजस्वी द्वारा किंद्र जाज एजनसियों को जमाई कहने पर आपत्ती जताई BGP विधायकों ने जमाई सब्द को असंसदिया मानते वे कारवाही से हटने की मांग की वाई CBI RAID पर राबड़ी बोली हमें किसी का डर नहीं तेजस्वी ने कहा सो सुनार की एक लोहार की BGP का पलटवार जो लोटा है लोटाना पड़ेगा जिहाँ बिहार में राजनेति कुटापड़क के बाद बुदवार को निती से तेजस्वी सरकार के फ्लोर टेस्ट होना था CBI के टीमों ने बिहार में राज़त के छे नेताओं के घर चापा मारा इनमें दो राजसवा सांसदों के अलावा पूर विदाय कोर राज़त के फाइनसर अबू दोजना भी सामिल है चल रहे चापे मारे पर डिप्टी सियम तेजस्वी के साथ पूरू मुख मंतरी राबडी दवी राज़त परवक्ता रितु जाइस्वाल और तेजस्वी की बहान रोहिनी आचारिया ने प्रतिक्रिया दी है इजस्वी अदव ने कहा कि सबका जवाब दिया जाएगा सोसुनार की एक लोहार की वहीं रावडी ने कहा कि हमें किसी का डर नहीं है इधर बिजेपी ने इस पर पलड़वार करते हुए कहा कि जो लूटा है वो से लूटाना पड़ेगा बिहार विदान सबा में नितिस सरकार ने जीता विश्वास मत 26 अगस्त को होगा अदच का चुनाओ बिहार में महागडबंधन की सरकार के गठन के बाद विदान सबा में नितिस कुमार ने विश्वास मत सदन में पास हो गया है विश्वास मत के प्रस्ताओं के पक्च में 160 वोड मिले हैं सरकार को OVC की पार्टी AIMI ने समर्तन किया है वोटिंग के समय बीजेपी ने वोक आउट किया इससी विश्वास मत की विरोध में एक वोड भी नहीं पड़े इस दोरान विबक्ची दलों ने सदन में जम कर हंगाम मचा है विदानसवा में मौझूद रहे पाक्च और विपक्च के नेताओं ने एक दूसरी पर जम कर हमला बोला सदन के अधिक्सिता डिप्टी स्पिकर महसरे हाजरी ने किया फ्लोर टेस्ट पर पासन के दोरान विजेपी नेता तार के सवर परसाद ने मौझ के मंतरी पर तंज कस्ते वे का कि राज़त से गड़वंदन कर मौझ के मंतरी नेतिस कुमार ने जनादेश का अपमान किया है वह मंत्री विजय कुमार चोधरी ने जवाब देते वे सदन में सरकार का पक्ष रगा कहा कि आपने कौन सा अच्छा काम किया है अगली बड़ी खबर बीजेपी का बड़ा फैसला विजय सिन्ना विरोधी दल के नेता बने समराड चोधरी को परिसद की कमान जिहां बिहार के राजनितिक गलियारे से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है पूरो विदानसब अदग्च विजय कुमार सिन्ना को भाजबा विदान मंदल दल का नेता चुना गया है वही समराड चोधरी को परिसद की कमान सोपी गई है जानकारी के लिए बदा दे कि 23 अगस की सामको विजय पी प्रदेश कार्याले में विदान मंदल दल की बेड़क हुई थी जिसमें सर्व सम्मति से पूरो विदानसब अदग्च विजय कुमार सिन्ना को भाजबा विदान मंदल दल का नेता चुना गया है आगली बड़ी खबर आवद बिहारी चोधरी होंगे बिहार विदानसबा के अगले इस बिकार सिबान से रहे हैं छे बार विधायक जिहां राष्टिय जनता दल ने आवद बिहारी चोधरी को विदानसबा अदग्च बनाने का फैसला लिया है विधायक दल की बेढ़क ने रावडी आवास पर वरिष्ट सदय से अवद बिहारी चोदरी के विदानसवा अदच के रूप में नाम प्रस्ताव करने पर मुहर लगी है मुखी मंतरी नितिस कुमार भी अवद बिहारी के नाम पर समती जता चुके हैं काल साम को तजस्वी आदम ने मुखी मंतरी आवास जाकर उन्हें राज़त के फैसले से आवगत कराया है सुसिल मोदी का बड़ा ब्यान राज़त नेताओ के हैं चापे से सदन के सत्र का कोई सम्मन नहीं पूरो उपुमिक मंतरी वा भाज़बा सांसद सुसिल कुमार मोदी ने कहा कि रेलवे में नोकरे के बदले जमिन लिखवाने और भाष्टचार के विविन मामलों में राज़त नेताओ के 24 ठिकानों पर केंद्रिय जाच एजनसी के करवाई पुखता सबुत के अधार पर ह हो रही है इसका विदानसभा के विशिस सत्र से कोई समन नहीं है जब कारवाई राज़त के दागी नेताओ पर हो रही है तब दर्द नितिस कुमार को क्यों हो रहा है उन्होंने कहा कि राज़त नेताओ पर भाष्टचार के मामले में सबूत के कागजात जदोई के लोगो इसकुमार ने तेजस्वी यादव से इस पश्टिकरन भी मांगा था उन्हें फिर बिंदुवार जबाब मांगना चाहिए जब कानोन अपना काम कर रहा है इस पर राजनिती नहीं होनी चाहिए बाड़ी कबर लालो यादव को हाजिपूर कोड से बड़ी राहत आचार सहिंता उलंगन मामले में हुए बड़ी जिहां आरजडी सुप्रेमों लालो प्रसाद यादव को बिहार के हाजिपूर अदालत ने आचार सहिंता उलंगन मामले में बड़ी कर दिया है हाजिपूर सिविल कोड ने 2015 के एक मामले में फैसला सुनाते वे लालो यादव को गवाओ और सबुत के अधार पर बरिकिया उन पर चुना प्रचार के दोरान जातिस हुचक सब्दों का इस्तमाल करते वे टिपार्नी करने का रोप लगा था अधालत का कैना है कि ऐसा कोई सबुत नहीं मिला है जिससे लालो यादव को दोसी माना जाए इसी वज़ा से उनने इस मामले में बरिक करने का फैसला सुनाया गया बाड़ी कबर इदर नितिस को पियम बनाने के दावे हो रहे थे उधर जेडोई के एक लोता विधायक भी बीजेपी में हुए सामिल अरोनाचल परदेश में जेडोई का सफाया जिहा बिहार विधान सबा में कल जब नितिस कुमार के नई सरकार विश्वा समद पर चर्चा कर रही थी तो उनके प्रधान मंतरी पद की लालसा के खूब चर्चा हो रही थी जेडोई नहीं बलकि राज़त के नेता भी नितिस को प्रधान मंतरी बनाने की होड में लगे थे लेकिन जब नितिस को प्रधान मंतरी बनाने के दावों की बेची पुरवत्तर के राज अरोनाचल परदेश में जेडोई के एक मातर विधायक भी पल्ला जाड़ कर निकल गए जेडोई विधाय का दामन थाम लिया है। को सुनवाई की तिति निर्दारित की गई है वह अगली बड़ी कवर स्यम नितिस बोले 2024 में बदल जाएगी केंदर की सत्ता विबाक्ची दलों से की है यह अपील जहां मुई की मंतरी नितिस कुमार ने देश की विबाक्ची दलों का अवान किया है केंदर की सत्ता को बदले विश्वास मत के प्रस्ताव पर बहस का जबाब देरे नितिस ने बिना नाम ले प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी पर हमला किया है केंदर के विकास के दावे का यह का कर मजा कुडाया की काम नहीं सिर्फ परचार हो रहा है आम लोगों की आमदनी घड़ गई है और समाज में नवरत फेलाने के लिए सुन्योजित अभ्यान चलाया जा रहा है उन्होंने कहा कि एक जूट बिवक्ची मुकाबला कर सकता है उन्होंने अटल विहारी बाज़ पे लाल क्रिसन अडवाने और डाक्टर मूरली मनोहर जोसी के साथ अपने अच्छे समनों का जिक्र किया काकी बाज़ पे सरकार के कारिकाल में राज में महती विकास वा है लेकिन अब विकास नहीं सिर्फ प्रचार हो रहा है बाड़ी कबर बिहार में गंगा के बदले रुक ने बढ़ाई बेचेनी अगले दो से तीन दिन में बाड़ का खत्रा इन इलाकों में बड़ी चिंता जिहां बिहार के गंगा किनारे बसे सरों और गाउं के लिए खत्रे की गंटी है असल गंगा का जलस्तर एक बार फिर से बढ़ने लगा है इसकी सिरुवात उतर परदेस के सहर परियाग राज से हो गया है उतर परदेस में गंगा में मिलने वाले केन और बेतवा जैसे नदियों में खूब पानी आ रहा है यही वाज़ा है कि बिहार के बाकसर में गंगा के जलस्तर में आ रही कमी अब थम गई है या कल से जलस्तर में बिर्दी का रुक फिर से सुरू हो सकता है मुखी मंतरे नितिस कुमार ने गंगा के बढ़ते जलस्तर को लेकर अब सरुक को लड़ किया है उन्हें मंगलवार को पाटना में गंगा के जलस्तर का जायजा लिया उन्हें बताया गया कि सोन नदे के जलस्तर में विद् कासर गंगा में भी देखने को मिल रहा है आपको बता दे कि बिहार में गंगा बकसर के राश्ते परवेस करते वे बोजपूर अगली बड़ी खबर डियार्डियों ने 1901 पदो पर भरते के लिए अधिय सुचना जारी की ऐसे कर पाएंग या आवेदन जिहां डियार्डियों में सरकारी नोक्रे के एचुक उमिद्वारों के लिए बड़ी खबर है भारत सरकार के रक्षा मांतराले के अधिन रक्षानों संदान एवं विकास संगटन ने 1900 से अधिक पदो पर भरती के लिए अधिय सुचना की है आपको बता दे कि जारी भरते भ 22 तक अपना अप्लिकेशन सम्मिट कर सकेंगे आवेदन के भुगतान उमिद्वारों को 100 रुपी के सुलक का भुगतान ओलाइन मैदम से करना होगा साथ है आपको बता दे कि टेक्निकल असिस्टेंट बी पदो के लिए आवेदन के चुक उमिद्वारों को किसी मन्यत प्र सुरंग से होते हुए गुजरेगी पाटना मेट्रो, 6 स्टेशन होंगे अंडर ग्राउंड, जक्सन से आकासवानी तक बनेंगे ट्वेन टनल, जिहाँ पाटना मेट्रो के अंडर ग्राउंड यानि भुमिद्वारों का काम भी सुरू हो गया है, सबसे पहले कोरिडोर 2 के राजंदर नगर से लेकर आकासवानी तक के 8 किलोमीटर लंबे रूट पर काम हो रहा है, इस रूट में 6 स्टेशन है जिसके निर्मान पर 1,989 करोड की लागत आएगी, पाटना मेट्रो की निर्मान एजंसी दिल्ली मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन के अनुसार, पाटना जक के निर्मान के लिए भारते जिवन बिमान निगाम, भारते नित कलाम मंदिर और आकासवानी से जमिन के मांग की गई थी, जिसके इजाज़त मिल गई है, मिटे जाज का काम भी पूरा हो गया है, ट्रैफिक डाइवर्जन के अनुमती मिलते हैं, यहां मुझ के निर्मान का बिहारे सुरू हो जाएगा, आज के लिए बस इतना ही, इसी तरह बिहार के डेली निउस देखने के लिए आप अमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें,